क्या संसद के विशेष सत्र का मकसद सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के लिए एक नए अंदाज में वोट बटोरना है? क्या संसद के इस विशेष सत्र का मकसद सिर्फ यह है कि किसी भी तरीके से chief justice of India D Y Chandrachud पर निशाना साधा जाए? वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। NewsChakra, खबर की गहराइयों को टटोलता। स्वागत है आपका NewsChakra में, मैं Abhisar Sharma. दोस्तों, आज संसद का विशेष सत्र शुरू हुआ। शुरू होते ही प्रधानमंत्री ने विपक्ष पर ताना मार दिया। जी हां, पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि रोने की जरूरत नहीं है। नहीं, पत्रकारों से ऐसा उन्होंने नहीं कहा। हालाँकि इस देश के पत्रकारों की किस्मत में पिछले नौ सालों से सिर्फ रोना ही है, क्योंकि ये वो पत्रकार हैं जो सत्ता के चाटुकार बने हुए हैं। जी हां, नतमस्तक है उनके सामने, घुटना टेक है उनके सामने, रोना उनकी किस्मत में है। मगर यहाँ प्रधानमंत्री Narendra Modi किसी और को नहीं, विपक्ष पर निशाना साध रहे थे। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। आप एक नए अध्याय की शुरुआत कर रहे हैं, एक नए चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं, आप नए संसद भवन में जा रहे हैं, तो क्या आपको इस तेवर के साथ विपक्ष के साथ संवाद कायम करना चाहिए? मैं चाहूँगा आप सुने प्रधानमंत्री ने क्या कहा और फिर मैं उसकी चर्चा करता हूँ। सुनिए।
ये छोटा सत्र है, ज्यादा से ज्यादा समय उनका मिले, उमंग और उत्साह के वातावरण में मिले। रोने धोने के लिए बहुत समय होता है, करते रहिए।
प्रधानमंत्री ने जो ये बात कही, क्या बगैर ये कहे नहीं रह सकते थे वो? क्या उन्हें ऐसा कहना जरूरी था कि भाई विपक्ष रोना बंद करे या ना रोए, करते रहे, रोते रहे? क्या इस तरह से प्रधानमंत्री को लगता है कि संवाद कायम किया जा सकता है? शुक्र है जब उन्होंने संसद के अंदर भाषण दिया तब कम से कम उन्होंने विपक्ष को ऐसा कोई ताना नहीं मारा। अपने भाषण में उन्होंने पंडित नेहरू का कितनी बार नाम लिया। जी हां, वो पंडित नेहरू जिससे भाजपा और संघ को जबरदस्त एलर्जी है। पंडित नेहरू का नाम लिया, अटल जी का नाम लिया, इंदिरा गांधी का भी नाम उनके मुँह से सुनाई दिया। हालाँकि मुझे लगता है कि विश्वनाथ प्रताप सिंह का नाम भी लेना चाहिए था, क्योंकि जब विश्वनाथ प्रताप सिंह मंडल लेकर आए थे तब उसी के जवाब में आडवाणी जी ने राम रथ यात्रा निकाल दी थी ताकि मंडल कमीशन जो है वो लागू ना हो सके। कौन भूल सकता है उस बात को? विश्वनाथ प्रताप सिंह का नाम उन्होंने नहीं लिया अपने भाषण में। मगर हां, जैसे मैंने बताया, भाषण से पहले संसद के बाहर विपक्ष को यह ताना उन्होंने जरूर दिया।
आखिर क्यों? दोस्तों, कहने को इस पूरे भाषण में प्रधानमंत्री ने कहीं पर भी विपक्ष पर कोई ताना नहीं मारा। उन्होंने आपातकाल का जिक्र जरूर किया कि आपातकाल की चुनौती के बावजूद हम एक मजबूत लोकतंत्र के तौर पर उभरे, और वो कहना भी चाहिए क्योंकि आपातकाल हमारे इस देश के इतिहास में काला धब्बा है। उसकी जितनी भी आलोचना की जाए वो कम है। मगर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, जब प्रधानमंत्री ने संसद के अंदर एक खूबसूरत भाषण दिया जिसमें उन्होंने किसी को ताना नहीं दिया, तो आखिर मीडिया क्यों प्रधानमंत्री के कवरेज को लेकर अभी से भाजपा के लिए वोट बटोर रहा है? और न सिर्फ वोट बटोर रहा है बल्कि विपक्ष पर निशाना भी साध रहा है। मुलायजा फरमाइए, ये देखिए, मोदी का विशेष फैसला चौंक जाएगा इंडिया, यानी कि यहां विपक्षी गठबंधन इंडिया को चौंकाने की कोशिश यहां पर कोई और नहीं, इंडिया टीवी कर रहा है। आगे देखिए, पुरानी संसद में मोदी का आखिरी भाषण, सबकी आंखें हुई नम। प्रधानमंत्री Narendra Modi की आंखों में फिर से आंसू की ये लोग बात कर रहे थे, उनके इमोशनल होने की बात कर रहे थे। मोदी के इस 30 मिनट के भाषण ने मचाया तहलका, दुनिया देखेगी भारत का जलवा। संसद में चंद्रयान 3 पर प्रधानमंत्री मोदी ने ऐसा क्या कहा कि विपक्ष भी ध्यान से सुनता रहा। पीएम मोदी गेट्स इमोशनल। पहली बार प्रधानमंत्री मोदी ने मीडिया से बात की। पहली बार प्रधानमंत्री मोदी ने मीडिया से बात की। पहली बात, यह बातचीत दो तरफा होती है, एक तरफा नहीं होती कि प्रधानमंत्री ने अपनी बात कह दी और निकल लिए। ये तो ऐसा वो पहले भी करते रहे, तो इस बार ऐसी उन्होंने कौन सी बात कह दी? आगे देखिए, लोकसभा में भावुक हुए प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री मोदी शाह का चक्रव्यूह, स्पेशल सेशन में बौखलाया विपक्ष। मीडिया ने जो पूरी कवरेज की है उसका सिर्फ एक मकसद था कि प्रधानमंत्री को एक स्टेट्समैन के तौर पर पेश किया जाए, एक महापुरुष के तौर पर पेश किया जाए और विपक्ष को एक असुरक्षित, डरा हुआ खेमे के तौर पर पेश किया जाए। मैं समझना चाहता हूं क्यों? क्योंकि प्रधानमंत्री के इस पूरे भाषण में, जैसे मैंने कहा, कोई ताना नहीं था, कोई नकारात्मक बात नहीं थी, मगर आप देख रहे हैं मीडिया उसे किस तरह से कवर कर रहा है। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ बिल्कुल साफ है कि प्रधानमंत्री कार्यालय के जोशी जी की तरफ से फरमान आ चुका था कि भाई मीडिया इसे खास अंदाज में दिखाए और उस अंदाज में विपक्ष की तौहीन की जाए, विपक्ष को छोटा, बौना, डरा हुआ बताया जाए, जो कि आप भाषा में देख भी रहे हैं।
और प्रधानमंत्री ने जो ताना दिया था अपने भाषण से पहले, उसका जिक्र क्यों नहीं है? इस बात का जिक्र क्यों नहीं है कि इस देश में सबसे ज्यादा अगर अपनी कमियों को छुपाने के लिए रुदाली अगर किसी ने की है तो वो प्रधानमंत्री ने की है। भूल गए नोटबंदी को लेकर प्रधानमंत्री ने किस तरह से कहा था कि 50 दिन दे दो और अगर मुझसे कोई भूल हो जाए तो कोई भी चौराहा बता देना, मैं वहां आ जाऊंगा। कौन रोया था उस वक्त बताइए? जब इस देश में लाखों लोग कोरोना से मरे थे तब प्रधानमंत्री एक अरसे के बाद देश के सामने आए। पहले तो आ ही नहीं रहे थे, और फिर उन्होंने कहा कि कई परिवारों का इतना बड़ा दुर्भाग्य था कि वो अपने रिश्तेदारों का अंतिम संस्कार भी नहीं कर पाए हिंदू रीति रिवाज से, और तब भी उनकी आंखों में आंसू थे। तो प्रधानमंत्री, मैं यही तो समझना चाहता हूं, उस मिसहैंडलिंग के लिए जिम्मेदार कौन था? और एक बार फिर अपनी नाकामी को छुपाने के लिए आपकी आंखों में आंसू थे। ऐसी मैं आपको ढेरों मिसालें बता सकता हूं दोस्तों। प्रधानमंत्री की आंखों में आंसू, मगर साहब मजाल है, मजाल है कि अपनी नाकामियों के लिए अपनी जिम्मेदारी ली जाए, वो कभी नहीं होती। हकीकत यह है दोस्तों कि यह विशेष सत्र सिर्फ और सिर्फ वोट बटोरने का जरिया बन गया है। और यह बात मैं पूरी जिम्मेदारी से इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसी विशेष सत्र में सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले को पलटना चाहती है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला लिया था? एक बहुत वाजिब फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि चुनाव आयुक्तों की या चुनाव आयोग में जो सदस्य होते हैं उनके चुनाव में तीन लोग होंगे, प्रधानमंत्री, नेता विपक्ष और चीफ Justice ऑफ इंडिया। और यहां पर chief justice of India D Y Chandrachud. मगर अब इस सत्र में सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले को पलटा जाएगा। सरकार अब यह चाहती है कि उस समिति में से चीफ Justice ऑफ इंडिया को हटा दिया जाए और एक कैबिनेट मंत्री को लाया जाए। यानी कि तीन लोग तो होंगे मगर उसमें दो सरकार के पक्ष में होंगे। यानी कि चुनाव आयोग को आजाद करने की जो कोशिश डी वाई Chandrachud की थी उसे निरस्त कर दिया जाए, उसे बर्बाद कर दिया जाए। यानी कि एक बार फिर हर कदम चुनाव को देखते हुए, क्योंकि यह सरकार ऐसा चुनाव आयोग नहीं चाहती, ये ऐसे चुनाव आयुक्त नहीं चाहते जो भारतीय जनता पार्टी की हरकतों और उनके क्रियाकलापों पर सवाल खड़ा करें। वो नहीं चाहते अशोक लवासा जैसे चुनाव आयुक्त वो नहीं चाहते वो अधिकारी जो प्रधानमंत्री Narendra Modi के हेलीकॉप्टर पर सवाल उठाते हैं। नहीं, क्योंकि मैं नहीं भूला हूं जब अशोक लवासा ने प्रधानमंत्री और Amit Shah पर सवाल उठाए थे 2019 के लोकसभा चुनावों में, तो उसके तुरंत बाद उनके परिवार के कई सदस्यों पे इनकम टैक्स की रेड मारी गई थी, उन्हें परेशान किया गया था। एक रिपोर्ट के मुताबिक उनके फोन में पेगासस भी लगाया गया था। इस तरह से यह सरकार काम करती है। इसीलिए वो नहीं चाहते कि ऐसा कोई भी किरदार चुनाव आयोग में हो। यही वजह है कि चुनाव आयोग की नियुक्ति से chief justice of India D Y Chandrachud की छुट्टी की कोशिश की जा रही है, जो अपने आप में कितना बड़ा दुर्भाग्य है। क्योंकि chief justice of India D Y Chandrachud ने अपने फैसले में कहा क्या था? उन्होंने यही कहा था ना कि चुनाव आयोग खुद मुख्तार हो, इंडिपेंडेंट हो, उस पर सरकार का दबाव ना हो। आप भूल गए जब सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुना रहा था तो जिरह में किस तरह की बातें कही गई थी। Chief justice of India D Y Chandrachud ने कहा था कि हमें एक ऐसा चुनाव आयोग चाहिए, एक ऐसा चुनाव आयोग चाहिए जो प्रधानमंत्री पर एक्शन लेने से घबराए नहीं। चुनाव आयोग को याद दिलाई गई थी टी एन सेशन की कि हमें ऐसे मुख्य चुनाव आयुक्त चाहिए जो सत्ता से आंखों में आंखें डालकर बात करें। मगर स्वाभाविक सी बात है दोस्तों कि मोदी सरकार को यह बात कबूल नहीं है और यही वजह है कि उन लोगों ने इस विशेष सत्र का आयोजन किया है ताकि एक बार फिर चुनाव आयोग को उसी तरह से कमजोर बनाकर रखा जाए और चुनाव आयोग की नियुक्ति से chief justice of India D Y Chandrachud को बाहर का रास्ता दिखलाया जाए, सिर्फ अपनी ताकत के सहारे। तो आपने देखा दोस्तों, बात चाहे जो भी हो, चाहे प्रधानमंत्री का भाषण और मीडिया का कवरेज जिसमें विपक्ष का मजाक उड़ाया जाता है, या फिर इस विशेष सत्र में लाए जाने वाले बिल जिसमें चुनाव आयोग को कमजोर करने की साजिश है, ये तमाम चीजें इस बात का जीता जागता सबूत हैं कि ये सरकार जो भी कदम आने वाले महीनों में उठाएगी उसका सिर्फ एक मकसद होगा कि हम चुनाव जीतें, हम जितने ज्यादा अपने लिए वोट बटोर सकते हैं वो करें। इसके लिए सदन के पटल का इस्तेमाल किया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को पलटा जाएगा। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।